बड़े बुजुर्गों के 40 नियम, ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, पानी कम पीने के कारण दिमाग की नसों में खून के थक्के जमने लगते हैं। इसके कारण दिमाग पर प्रेशर ज़्यादा पड़ता है, स्ट्रोक और बेहोशी भी हो सकती है। गर्मी के दिनों में शरीर से पसीना निकलता है, इसकी वजह से शरीर में पानी की कमी आ जाती है। इसलिए दिन में कम से कम आठ से नौ गिलास तो पानी पीना ही चाहिए। इससे हमारी सत्तर प्रतिशत बीमारियाँ दूर रहती हैं। नंबर दो, हमारे दिमाग में कई ऐसे हिस्से हैं जो बंद पड़े हैं और वो हिस्से तभी खुलते हैं जब हम दिमाग से कसरत करवाते हैं। कहने का मतलब आप जितना अधिक सीखते चले जाओगे, जितना अधिक दिमाग का इस्तेमाल करके उससे काम करवाओगे, उतनी ही तेजी से आपके दिमाग के बंद हिस्से खुलने शुरू हो जाएंगे और आपका दिमाग तेज होना शुरू हो जाएगा। इसलिए लगातार अपनी फील्ड के बारे में पढ़ते जाएं और नया सीखते जाएं। नंबर तीन, बाजरा कैल्शियम से भरपूर होता है। रोजाना बाजरे की रोटी के सेवन से जोड़ों की समस्या व ऑस्टियोपोरोसिस में बेहद लाभ मिलता है। नंबर चार, एक गिलास पानी में आठ से दस नीम के पत्ते उबाल लें, ठंडा होने पर छान लें। इसे एक बाल्टी पानी में मिलाकर नहाएं। स्किन इन्फेक्शन और सूजन पूरी तरह दूर होगी। नंबर पाँच, हर रोज सुबह शाम एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका और एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से लीवर की कमजोरी दूर होती है। नंबर छः, दूध को खाने के साथ नहीं पीना चाहिए क्योंकि दूध अपने आप में ही एक संपूर्ण आहार है। अगर आप ऐसा करते हैं तो खाना और दूध दोनों ही अच्छे से नहीं पच पाएंगे, इसलिए दूध और खाने में कम से कम दो घंटे का गैप होना चाहिए। नंबर सात, रोज रात को सोने से पहले बादाम तेल की कुछ बूंदें लेकर उससे चेहरे की हल्के हाथों से मसाज करें। इससे तब तक मसाज करें जब तक तेल त्वचा में समा जाए। सुबह चेहरे को धोएं। इसमें मौजूद पोषक तत्व त्वचा का कालापन तेजी से दूर कर चेहरे पर नेचुरली ग्लो दिलाने का काम करता है। नंबर आठ, पेट में गैस होने पर शुद्ध हींग पीसकर ऐसे रुई के फोए पर रखकर उसे नाभि पर रखें, इससे गैस निकल जाएगी और दर्द ठीक हो जाएगा। नंबर नौ, चोकर सहित आटे की रोटी या फिर खाना खाने के बाद दूध के साथ दो बड़े चम्मच इसबगोल लेने से पेट में गैस नहीं होती। नंबर दस, एक चम्मच अजवाइन में चौथाई नींबू का रस मिलाकर खाने से भी गैस शांत होगी। नंबर ग्यारह, यदि आप थोड़े कम पके अमरूद को बीच में से काटकर उस पर नमक लगाकर आग में पकाकर खाते हैं तो इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। नंबर बारह, पान के पत्तों का पेस्ट बनाकर माथे पर लगाएं और सूखने पर धो लें, इससे सिर दर्द में राहत मिलेगी। नंबर तेरह, कलौंजी का रस दही में मिक्स करके बालों में लगाने से बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। नंबर चौदह, शलगम भूख को बढ़ाता है और सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। नंबर पंद्रह, रोज़ाना सोने से पहले जैतून के दो दाने एक ग्लास दूध के साथ खाने से बवासीर से छुटकारा मिल जाता है। नंबर सोलह, हाजमा ठीक रखने के लिए खाने के बाद ताज़ा अदरक का छोटा सा टुकड़ा चबा लें। नंबर सत्रह, चुकंदर के पत्तों को उबालकर उसके पानी से सिर धोने से सिर की खुश्की खत्म हो जाती है। नंबर अठारह, रात को कम खाने से मोटापा कम होता है। नंबर उन्नीस, अदरक को घी में तलकर खाना बलगम को खत्म करता है और दमे से बचाता है। नंबर बीस, बादाम की नौ दस गिरी रात को पानी में भिगो दे, सुबह खाएँ और ऊपर से गाय का दूध पिए, इससे आंखों की रोशनी बढ़ेगी। नंबर इक्कीस, अगर धुंधला दिखाई देता है तो संतरे के रस में पिसी हुई काली मिर्च और सेंधा नमक मिलाकर सुबह शाम पिएं। तीन महीने तक यह प्रयोग करने से फायदा होगा। नंबर बाईस, त्रिफला चूर्ण को पानी में भिगोकर सुबह छानकर उस पानी से आंखों को धोने से नेत्र ज्योति बढ़ती है। नंबर तेईस, एक कप गाजर के रस में पौना कप पालक या चौलाई का रस मिलाकर सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सेवन करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर चौबीस, अगर बार बार हिचकी आ रही हो तो एक छोटी इलायची को मुंह में रखकर चूसें तथा थोड़ी देर बाद चबा लें। ऐसा करने से बार बार हिचकी आना बंद हो जाएंगी। नंबर पच्चीस, सुबह सुबह उठते ही खाली पेट सेब पर नमक लगाकर खाने से सिर दर्द में लाभ होता है। नंबर छब्बीस, लहसुन की एक से चार कलियों को एक दो ग्राम नमक के साथ पीसकर खाना खाने के साथ खाएं, इससे भी सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर सत्ताईस, गर्मी के कारण सिर में दर्द हो जाए तो घी का गूदा निकालकर खूब बारीक करके माथे पर लेप करें। नंबर अट्ठाईस, दालचीनी को पीसकर माथे पर लेप करने से भी सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर उनतीस, सर्दी जुकाम के कारण सिर दर्द हो तो साबुत धनिया और मिश्री का काढ़ा बनाकर पीने से आराम मिलेगा। कमर दर्द के लिए असरदार घरेलू उपचार। 100 ग्राम सरसों के तेल में 20 ग्राम कपूर डालकर रख दें। जब कपूर अच्छी तरह गल जाए तब इस तेल से हल्के हाथों से कमर पर मालिश करें। कमर दर्द में अत्यंत लाभ होगा। दांतों में ठंडा गर्म लगना। नंबर इकतीस, हल्के गर्म पानी में लगभग दो चम्मच नमक मिला लें और फिर इस घोल से सुबह को तथा रात को सोने से पहले कुल्ला करें। नंबर बत्तीस, मधुमेह से पीड़ित लोगों के लिए धनिया एक वरदान के समान है। इसके सेवन से शरीर में इंसुलिन बढ़ता है और रक्त में ग्लूकोज का स्तर नियंत्रण में रहता है। साथ ही इसकी चटनी बनाकर खाने से नींद अच्छी आती है। नंबर तैंतीस, नींबू के रस में एक चुटकी काला नमक, पिसी हुई थोड़ी सी काली मिर्च और, और पिसा हुआ थोड़ा सा जीरा मिलाकर इस रस का इस्तेमाल करें, पेट का दर्द खत्म हो जाएगा।
नंबर चौंतीस, अगर आपके पेट में गैस बनती हो तो आधा चम्मच दालचीनी का चूरन गुनगुने पानी के साथ लें, गैस बनना बंद हो जाएगी। नंबर पैंतीस, एक चम्मच अजवाइन और एक चुटकी काला नमक को छाछ या गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करने से भी गैस बनना बंद हो जाती है। नंबर छत्तीस, खड़े होकर कोई चीज़ ना खाएँ, वरना पेट और दिल की बीमारियाँ हो जाती हैं। नंबर सैंतीस, होठों का सूज जाना जल्दी गुर्दे खराब होने की निशानी होती है। नंबर अड़तीस, अगर आपके शरीर की हाथ या पाँव की चमड़ी काली पड़ गई है तो सोने से पहले नींबू का रस लगाओ। नंबर उनतालीस, जब पसीना आए तो गर्म पानी पी लिया करो, जिंदगी भर कभी फेफड़े खराब नहीं होंगे। नंबर चालीस, अगर कोई पौधा मुरझा जाए तो उसकी जड़ों में दही की लस्सी डालें, पौधा फिर से उगने लगेगा। रात को सोने से पहले करें यह दस काम, रातों रात चमक उठेगा भाग्य। नंबर एक, रात में सोने से पहले कभी भी झूठे मुंह या बिना पैर धोए नहीं सोना चाहिए। नंबर दो, सीधा सोएं योगी, डब्बा सोए निरोगी, जमीन सोए रोगी। शरीर विज्ञान कहता है कि चित्त सोने से रीढ़ की हड्डी को नुकसान पहुंचता है, जबकि औंधा सोने से आंखों को नुकसान होता है। नंबर तीन, अपने कमरे में सोने से पहले कपूर जलाकर सोएं। इसमें मौजूद तत्व पॉजिटिव एनर्जी का संचार करते हैं। इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी और आप अपने आप को तनाव मुक्त महसूस करेंगे। नंबर चार, सोने से पहले रसोई घर साफ करके सोएं। रसोई घर में झूठे बर्तन छोड़ने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और घर में दरिद्रता आती है। नंबर पाँच, हमेशा ध्यान रखें, दक्षिण और पूर्व में कभी भी पैर रखकर नहीं सोना चाहिए। दरवाजे की दिशा में भी ना रखें, इससे सेहत और समृद्धि का नुकसान होता है। पूर्व दिशा में सिर रखकर सोने से ज्ञान में बढ़ोतरी होती है। दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोने से शांति, सेहत और समृद्धि मिलती है। नंबर छः, औंधो मुख होकर दूसरे की सैया पर टूटी हुई खाट या बेड पर सोने से बचना चाहिए, इससे नकारात्मकता आती है। नंबर सात, सोने से पहले नियमित रूप से अपने भगवान का ध्यान करना चाहिए। उसके बाद बाईं करवट लेटना चाहिए। इससे पाचन क्रिया तंदुरुस्त रहती है और सेहत अच्छी रहती है। नंबर आठ, जरा भी नकारात्मक बातों का ख्याल ना करें, क्योंकि सोने के पूर्व के दस मिनट तक का समय बहुत संवेदनशील होता है। उठने के बाद का कम से कम पंद्रह मिनट का समय भी बहुत ही संवेदनशील होता है। इस दौरान आप जो भी सोचते हैं वह वास्तविक रूप में घटित होने लगता है।
नंबर नौ, रात का भोजन सोने से दो घंटे पहले कर लेना चाहिए। कोशिश करें कि रात को भोजन सादा और हल्का हो। उसके बाद वज्रासन में बैठें, फिर प्राणायाम और अंत में शव आसन करते हुए सो जाना चाहिए। नंबर दस, सोने के लिए बिस्तर सुंदर, मुलायम और आरामदायक होना चाहिए। चादर और तकिए का रंग भी ऐसा होना चाहिए जो हमारी आँखों और मन को शांति दे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। समय निकालकर ज़रूर सुने। नंबर एक, पैर के अंगूठों के नाखूनों पर सरसों का तेल लगाने से आंखों की खुजली, लाली और जलन ठीक हो जाती है। नंबर दो, तेज बुखार के दौरान अगर हींग का सेवन किया जाए तो इससे बेहद जल्दी आराम मिलता है। नंबर तीन, खड़े होकर कभी पानी न पिए, क्योंकि खड़े होकर पानी पीने से घुटने कमज़ोर होते हैं। नंबर चार, अगर आप सुबह कॉफ़ी या चाय की बजाय एक सेब खाएं तो इससे अधिक स्वस्थ रहेंगे। नंबर पाँच, तुलसी के सेवन करने से मलेरिया नहीं होता है। नंबर छः, सुबह का नाश्ता दिन का सबसे महत्वपूर्ण भोजन है। सुबह का नाश्ता छोड़ने से आपका शरीर और दिमाग दोनों कमज़ोर होते हैं। नंबर सात, मुंह से सांस लेने पर आपके जीने की उम्र घटती है, इसलिए हमेशा नाक से सांस लें। नंबर आठ, अधिक गर्म कोई भी चीज़ पीने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। नंबर नौ, सौ बार हंसना किसी साइकिल पर पंद्रह मिनट के व्यायाम करने के बराबर है। नंबर दस, रात के समय चावल भरपेट नहीं खाना चाहिए, क्योंकि रात को इसे पचाना मुश्किल होता है। नंबर ग्यारह, यदि आपको सिर दर्द हो रहा है तो आप नींबू के पत्तों का रस निकालकर सूंघें, जल्दी आराम मिल जाएगा। माइग्रेन की समस्या से भी छुटकारा मिलता है। नंबर बारह, सरसों के तेल में नमक मिलाकर मालिश बलगम की गांठें निकल जाती हैं। नंबर तेरह, विद्यार्थियों के एग्ज़ाम के पहले केला खाना चाहिए, इससे उनमें एनर्जी बनी रहती है और केले में मौजूद हाई पोटेशियम उनके दिमाग को तेज़ बनाता है, जिससे लिखने में बहुत मदद मिलती है। नंबर चौदह, सर्दियों में अंडा ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है, जो शरीर में होने वाली प्रोटीन की कमी को पूरा करने के साथ हड्डियां मजबूत करेगा।
नंबर पंद्रह, एसी में सोने से मोटापा बढ़ता है। जितना हो सके प्राकृतिक वातावरण और मौसम के हिसाब से खुद को ढालने की कोशिश करें। नंबर सोलह, पेट की बीमारियों से बचने और इलाज के लिए मूली पर काला नमक और पिसी हुई मिर्च डालकर खाएँ और पिसी हुई मिर्च डालकर खाएँ। नंबर सत्रह, मुँह से सांस की बदबू आने पर नीम की कर या बबूल की दातुन से दांतों और मसूड़ों की सफाई करें। नंबर अठारह, आंवला के रस में शहद मिलाकर चाटने से आँखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर उन्नीस, जोड़ों का दर्द दूर करने के लिए लहसुन के तेल में हींग और अजवाइन मिलाकर पका लें और जोड़ों की मालिश करें। नंबर बीस, पेट में कीड़े होने पर लस्सी में अजवाइन का चूर्ण मिलाकर पिएं, इससे पेट के कीड़े मर जाएंगे। नंबर इक्कीस, हाइट बढ़ाने के लिए कभी भी झुककर ना बैठें और ना ही झुककर चलें। चलते और बैठते समय अपनी कमर को सीधा रखें। सही तरीके से बैठने और चलने से लंबाई बढ़ती है। नंबर बाईस, मोर के पंख बच्चे के गले में बांधने से बच्चे का दांत चबाना बंद हो जाता है और बच्चा रात को डरता नहीं है। नंबर तेईस, लौंग का उबला हुआ पानी पीने से बार-बार लगने वाली प्यास कम हो जाती है। नंबर चौबीस, मछली का कांटा अगर गले में फंस जाए तो केला खाना चाहिए। नंबर पच्चीस, टमाटर के रस को चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होने लगते हैं। नंबर छब्बीस, आंख में मच्छर चले जाने पर उल्टे पांव पीछे चलना शुरू कर दें, मच्छर निकल जाएगा। नंबर सत्ताईस, चेहरे से तिल और मस्से साफ करने के लिए रोजाना जेल का सेवन करें। दिल की बीमारियां, हार्ट प्रॉब्लम से बचे रहने के लिए अपने खाने को रिफाइंड तेल की बजाय सरसों के तेल में बनाएं। सोते समय सिरहाने के पास भूल कर भी न रखें ये चीज़ें। नंबर एक, सोते समय शीशे में आपकी परछाई नहीं दिखनी चाहिए क्योंकि इससे वैवाहिक जीवन में समस्या आती है। नंबर दो, किताबों को सिरहाने के पास रखकर नहीं सोना चाहिए। नंबर तीन, वास्तुशास्त्र के अनुसार दवाइयों को बेड पर नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसका सेहत पर बुरा असर पड़ता है। नंबर चार, सिरहाने के पास पानी को नहीं रखना चाहिए क्योंकि इससे आपका चंद्र ग्रह कमजोर होता है और मानसिक परेशानियां झेलनी पड़ती है।
नंबर पाँच, पर्स, मोबाइल, घड़ी, फ़ोन, लैपटॉप आदि को सिरहाने के पास नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इससे आर्थिक परेशानी और रिश्तों में खटास आती है। नंबर छः, किसी भी प्रकार की रस्सी और जंजीर सिरहाने के पास नहीं रखी होनी चाहिए। यह आपके कार्यों में बाधा डालती है और इससे बने बनाए काम बिगड़ने लगते हैं। नंबर सात, सिरहाने के पास तेल की शीशी या तेल की बोतल को नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इससे आपको जीवन में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर आठ, सिरहाने के पास जूते चप्पल को नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इससे जीवन में सुख शांति की कमी होने लगती है। नंबर नौ, सोते समय सिरहाने के पास ओखली को नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इससे संबंधों में तनाव बना रहता है। नंबर दस, सिरहाने के आसपास गहने को भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वास्तुशास्त्र के अनुसार अशुभ माना जाता है, जिससे व्यक्ति के अंदर क्रोध बढ़ता है और रिश्तों में खटास आने लगती है।